स्वागत है स्टूडेंट्स, यहाँ पे क्वेश्चन दिया हुआ है एग्जाम्पल 8.7। ओके, इस क्वेश्चन में कह रहा है the brakes applied to a car produce an acceleration of 6 metre per second square in the opposite direction of to the motion. If the car takes 2 seconds to stop after the application of brakes, calculate the distance it travels during the time. Okay, तो देखिए आपको पहले क्वेश्चन यहाँ पे समझना होगा दैट कि क्वेश्चन में क्या कह रहा है। ओके, तो क्वेश्चन में कह रहा है कि the brakes to a car produce an acceleration in opposite direction. मतलब ये जो कार आप देख रहे हो ना, इसकी motion जो हो रही थी, ठीक है, उसमें आपने brakes लगा दिए। अब जब आप brakes लगाते हो तो आपको भी पता है दैट कि जब ये आगे जा रहा था, मान लो कुछ भी वेलोसिटी से आगे जा रहा था, वो हमें इस क्वेश्चन में नहीं दिया हुआ है, तो कुछ वेलोसिटी से ये आगे जा रहा था, नहीं पता है हमें, ठीक है। और ये इसमें जैसे ही आपने ब्रेक लगाया तो इसमें एक्सेलरेशन हुआ, लेकिन ये एक्सेलरेशन पॉजिटिव तो नहीं होगा, क्योंकि brakes लगाने पर आपका वेलोसिटी बढ़ कैसे सकता है, वो तो घटेगा ना। दैट मीन्स कि जो भी एक्सेलरेशन है वो motion के ऑपोजिट में है और उसे हम प्लस सिक्स नहीं लिखेंगे, उसे हम माइनस सिक्स लिखेंगे और इसको हम रिटार्डेशन भी कहते हैं, ठीक है। तो हमें क्या बताया था क्वेश्चन में, कार जा रही थी, कितनी वेलोसिटी से जा रही थी ये हमें नहीं पता था, बट हमने जैसे ही brakes लगाए हमारे पास एक रिटार्डेशन आ गया, एक नेगेटिव एक्सेलरेशन आ गया minus six metre per second square का, और ये कार कुछ दूर जाने के बाद रुक जाती है। क्वेश्चन में कह रहा है कि कार कुछ जा-, दूर जाने के बाद रुक जाती है, मतलब इसकी जो वेलोसिटी है वो जीरो मीटर पर सेकेंड हो जाती है, ठीक है। अब इसमें जो टाइम लगा है ये दो सेकेंड्स का टाइम यहाँ पर लग रहा है, तो हमें पूछ रहा है distance travel during this time, मतलब ये जो डिस्टेंस आप देख रहे हो शुरुआत से लेके जहाँ तक कार रुकती है ब्रेक लगाने के बाद, उसके बीच का डिस्टेंस कितना होगा, ठीक है। देखिए आप ऐसे समझिए कि यहाँ पर आपको पूछ रहा है एस, जो हमें नहीं पता है, तो अगर आप एस निकालना चाहते हो तो आपके पास एक इक्वेशन ऑफ motion होता है s is equals to U T plus half A T square. ये जो इक्वेशन है इसमें एस होता है डिस्टेंस या फिर डिस्प्लेसमेंट, यू यहाँ पे है इनिशियल वेलोसिटी जो शुरुआत की वेलोसिटी है, टी यहाँ पे टाइम है, ए यहाँ पर एक्सेलरेशन या रिटार्डेशन है। तो इन सारे केसेस में हमें अगर एस निकालना है तो हमें सारे वैल्यूज़ पता होने चाहिए, यू, टी और ए। तो देखो टी तो पता है कि टू सेकेंड्स है, ए भी पता है कि माइनस सिक्स है, लेकिन यू पता है क्या आपको? यू पता है? नहीं पता है। दैट मीन्स कि इस इक्वेशन से अगर आप चाहो तो डायरेक्टली यहाँ पर नहीं निकाल सकते डिस्प्लेसमेंट, क्योंकि आपको यू नहीं पता है। तो यू निकालने के लिए आप कौन सा इक्वेशन यूज़ करोगे, v equals to u plus A T. आप इस इक्वेशन को पहले यूज़ करो, इसमें आपको v पता है दैट की कार रुक चुकी है तो उसकी वेलोसिटी जीरो होगी, that means final velocity v पता है आपको, U आपको नहीं पता है, a आपको पता है सिक्स माइनस सिक्स और t आपको टू सेकेंड्स पता है। तो यहाँ से आप जो है किसकी वैल्यू, u की वैल्यू निकाल सकते हो। सो u इक्वल्स टू आप क्या लिख सकते हो, v minus A T. A T को हमने एल एच एस में भेज दिया। So u equals to v minus A T. V कितना ज़ीरो, a कितना माइनस सिक्स, t कितना दो सेकेंड। तो यहाँ से u equal to minus minus plus हो जाएगा, six into two twelve metre per second. Means उसकी इनिशियल वेलोसिटी बारह मीटर पर सेकेंड की थी। अब हमें डिस्टेंस यहाँ से मिल जाएगी s is equals to U T, तो u into t plus half a that is minus six into t square that is two square. ठीक है, तो ये हो जाएगा s is equals to twelve into two twenty four, फिर माइनस आ जाएगा क्योंकि माइनस सिक्स है और टू और टू कैंसिल होगा, पूरा मत कैंसिल करना, टू का स्क्वायर है ऊपर में, ठीक है, तो minus in six into two minus twelve आ गया, तो s is equals to हो गया ट्वेल्व मीटर्स। ओके, तो this, this is your distance covered. Okay, so I hope that this cleared your doubt. Thank you.